हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को। वंस अगेन आप सभी का स्वागत है। आज जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था कि आज से हम ब्रांचेस ऑफ science मतलब branches of biology, biology start करेंगे और इस biology में हम आपको शुरुआत से लेके एक एक चीज पढ़ाएंगे। कोई टॉपिक आपका मिस नहीं होगा, कोई टॉपिक में झोल नहीं होगा, हर एक टॉपिक कंप्लीटली पढ़ाया जाएगा विद नोट्स के। ठीक है भाई, तो क्लास की शुरुआत की जाए इससे पहले, लेकिन सभी लोग जुड़े नहीं हैं, ये गलत बात है। फटाफट जुड़िए, एक बार कमेंट कर दो भैया, चैनल पे कमेंट कर दो, ग्रुप पे कमेंट कर दो, व्हाट्सएप पे कमेंट कर दो, सब जगह फैला दो कि क्लास की शुरुआत हो चुकी है। धीरे धीरे करके बच्चे बच्चे जुड़ना शुरू करेंगे, है ना। बच्चे जो है वो धीरे धीरे करके जुड़ना शुरू करेंगे। तो yes yes, live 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 आ गए सारे, चलो स्टार्ट करते हैं। जितने लोग आ गए हैं उतने लोगों में ही कहानी की शुरुआत की जाए। अनअकैडमी पर एक और नया फीचर आ गया है, इसका नाम है ओपन हाउस फीचर। इसके अकॉर्डिंगली आप एजुकेटर से बात कर सकते हैं, आपको डिस्कशन कर सकते हैं। आपको डाउट है, एक जनरल चर्चा है, ऐसे नहीं जैसे गांव में जाते हैं तो सर्दियों में लोग बैठ के तापा करते हैं, फिर बातचीत करते हैं कि अरे पता है तुमको फलाने का एक घर में ऐसा हुआ, फलाने के घर में ऐसा हुआ। कुछ <laughs> ऐसा ही एक नया फीचर आया है जिसमें आप स्टडी से रिलेटेड चीजें डिस्कस करते हैं अनअकैडमी के फॉरम पर। इसमें एजुकेटर उस पूरे फॉरम को लीड करेगा और बाकी के बच्चे उसमें भाग ले सकते हैं, अपनी राय रख सकते हैं, अपना डिस्कस कर सकते हैं। तो this is called the open house discussion. ठीक है, राम राम भैया, माथुर जी कैसे हैं? सभी को राम राम, सभी को नमस्कार। धीरे धीरे करके आप लोग जुड़ते जाइए, है ना। चलो ठीक है, राम राम भैया, माथुर जी, चलो स्टार्ट करते हैं। तो branches of biology में पहले तो मैं आपको ये दिखा दूं कि देखिए क्लास मैंने क्या किया है कि पूरी की पूरी लिस्ट बना दी है। जो बच्चे रिवीजन करना चाहें वो बच्चे इस पीडीएफ के थ्रू रिवीजन कर सकते हैं। ये देखिए पूरे डेढ़ सौ branches of science की ये कंप्लीट पीडीएफ है। इसमें पूरे के पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन है, ये आप ये देख सकते हैं, डेढ़ सौ करके जो है अलग-अलग करके आप देखेंगे तो आपको टोटल 150 150 biology की ब्रांचेस मिलेंगी, इससे ज्यादा है नहीं, टोटल 150 ही है जितनी मेरे से बन सकती थी, जो पूछी गई है सब मैंने इसको बाइंड अप कर दिया, सम अप कर दिया है। कल परसों में अनअकैडमी की तरफ से एक नया टेलीग्राम चैनल क्रिएट कर दिया जाएगा, उसी में ये मैं आपको डाल दूंगा। अभी हम केवल जो प्रीवियस क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनका डिस्कशन करेंगे। अनअकैडमी पर प्लस क्लास के क्या फायदे हैं, तो आपको स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलता है, अनलिमिटेड एक्सेस होता है, वीकली टेस्ट होते हैं और लाइव क्लासेस मिलती हैं। ये सभी इसके अनअकैडमी प्लस के फायदे हैं। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। अब सफिशिएंट अमाउंट में बच्चे आ गए हैं, इतने बच्चे आ गए हैं कि क्लास की शुरुआत की जा सकती है। हीमेटोलॉजी किससे संबंधित है? पता है आपको हीम का मतलब HAEM, इससे बहुत सारे वर्ड बनते हैं। आशीष के तीन, संदीप कह रहे हैं गुरुजी प्रणाम, हेलो संदीप कैसे हैं। राजवीर बता रहे हैं प्लेलिस्ट बना दो भैया, बनी हुई है ऑलरेडी प्लेलिस्ट, आप जाके देखिए। डीजी ने आंसर दिया है, आशीष ने आंसर दिया है, सावन ने आंसर दिया है, शिवशंकर ने दिया है, राजवीर ने दिया है। तो हेमेटोलॉजी ब्लड के अध्ययन को कहते हैं। किसको कहते हैं? ब्लड के अध्ययन को हम हीमेटोलॉजी कहते हैं। और हड्डियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑस्ट्रोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑस्ट्रोलॉजी। याद रखना, ओसिन एक प्रोटीन होती है जिससे हड्डियां बनी होती हैं, और जिस हड्डियां जिन सेल से बनी होती हैं उन्हें ऑस्टियोसाइट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑस्टियोसाइट कहा जाता है। तो हीमेटोलॉजी क्या है, किसके अध्ययन को कहते हैं हम लोग? इसी के अध्ययन को कहते हैं। इसी तरह वृक्षों और झाड़ियों के अध्ययन को कहा जाता है डेंड्रोलॉजी। क्या कहा जाता है? डेंड्रोलॉजी, है ना। कृत्रिम माध्यम से ऊतकों के संवर्धन को टिश्यू कल्चर कहा जाता है और विषाणुओं के अध्ययन को वायरोलॉजी कहा जाता है। Question number 2, what is morphology? Morphology किसके अध्ययन को कहते हैं? वर्षा कुमारी कह रही सर जी गया में मेरे टीचर पर केस हुआ है, इसके बारे में कुछ बोलिए। यार देखो, पहली तो चीज़ है कि जो तुम जो तुम मुझसे बुलवाना चाह रहे हो वो थोड़ा विवाद विवाद वाला चीज़ है, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि शिक्षक पर केस करना, मुकदमे करना, डराना, धमकाना, ये आपके पतन की शुरुआत है। बस इतना समझ लो। अगर आप अपने शिक्षक का सम्मान नहीं करते या किसी भी शिक्षक का सम्मान नहीं करते तो ये आपके और आपके संस्कारों पे एक बड़ा प्रश्न चिन्ह बनता है, ये समझ लीजिए। समझ रहे नहीं समझ रहे? शिक्षक ही होता है जो जनरेशन की जनरेशन का निर्माण कर देता है। समझ रहे हो? वो कहावत सुनी आपने, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। तो अगर आपको अगर ये लगता है कि शिक्षक के ऊपर केस हो जाएगा, फिर उसमें मुकदमा हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा, फिर डर जाएगा फिर शिक्षक, तो तुम्हारे पतन की शुरुआत हो गई है। समझ गए?
बाकी आप लोग समझदार हो ही। तो मॉर्फोलॉजी क्या होता है? द स्टडी ऑफ इंसेक्ट, क्या कहते हैं इसे? एंटोमोलॉजी, एंटोमोलॉजी, ठीक है। मानव विकास का अध्ययन कहते हैं एंथ्रोपोलॉजी। क्या होता है? Anthropology, T H R O, anthropology, ठीक है। जीव की आकृति, संरचना और विशिष्ट गुणों का अध्ययन, the right answer is morphology, ठीक है भाई। और study of inter interdependence of organism its environment, ये इकोलॉजी में आ जाता है। तो the right answer will be C वाला। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से किसे मनुष्य का अध्ययन होता है? मनुष्य का अध्ययन इनमें से किसमें होता है? बताइए आंसर। लाइक कर दो भैया, देखने वाले लोग काफी हैं, लाइक अभी बढ़े नहीं है, लाइक कर दो, लाइक कर दिया करो देखो आते ही, है ना। इसमें कोई कंजूसी नहीं बरतनी चाहिए इंसान को। तीसरे का C C C C C C. Archaeology पुरानी चीजों का अध्ययन। आर्कियोजोलॉजी क्या होता है? आर्कियोलॉजी का मतलब है कि जैसे मान लो कहीं पे खुदाई हुई तो उसका अध्ययन हो रहा है, और उस खुदाई में अगर कोई जीव निकलता है तो जीव के अध्ययन को कहते हैं आर्कियोजूलॉजी। बात समझ में आ गई? बहुत पुराने जीवों का अध्ययन, कहीं पे डायनासोर निकला आर्कियोजूलॉजी में आएगा, कहीं पे डायनासोर का अंडा निकला आर्कियोजूलॉजी में आएगा, ममी निकली, ममी का अवशेष निकला आर्कियोजूलॉजी में आएगा, हड्डियां निकली आर्कियोजूलॉजी में आएगा। तो अगर हमें बहुत प्राचीन कोई जीव मिलता है और उसका हम अध्ययन करते हैं उसे हम आर्कियोजूलॉजी कहते हैं। एंड्रोलॉजी क्या होता है? मैन का अध्ययन करना, मैन मनुष्य और उसके उससे होने वाली, उसको होने वाली बीमारियों का अध्ययन करना, खासकर मैन की बात कर रहे हैं उसे क्या कहते हैं? एंड्रोलॉजी कहते हैं, ठीक है। और एंथ्रोपोलॉजी क्या होते हैं? मानव विकास के अध्ययन को कहा जाता है। तो the right answer will be this. पुरुष, पुरुष स्वास्थ्य के चिकित्सा विज्ञान की शाखा को कहा जाते हैं। आगे चलें, जंतु विज्ञान की किस शाखा का मानव जाति के समाज शास्त्र के अध्ययन से गहरा संबंध है? जंतु विज्ञान, वो कह रहा है कि जंतु विज्ञान की किस शाखा। अब जंतु विज्ञान की एक शाखा है Archaeological Survey of India is funded by Alexander Cunningham is Alexander Cunningham ने 1856 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना की थी, जिसे हम कहते हैं एएसआई। तो ऐसी कौन सी ब्रांच है जूलॉजी की जो कि मानव के सोशियोलॉजी, मानव के समाज शास्त्र के बारे में एक गहरा अध्ययन करता है? अभी बता के आए हैं, anthropology is the right answer. Embryology क्या होता है? जो कि भ्रूण का विकास करता है, भ्रूण का अध्ययन करते हैं, उन्हें हम कहते हैं एम्ब्रायोलॉजी।
निषेचन, विकास, विभाजन और विभिन्नता के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? एम्ब्रायोलॉजी, फिजियोलॉजी, जेनेटिक्स या सक्सेसिव एडवांसमेंट। निषेचन, विकास, विभाजन और विभिन्नता। बताओ भाई क्या आंसर बनेगा? और लाइक कर दो भैया, लाइक में बिल्कुल भी कंजूसी ना बरते हैं, दबा के लाइक करते रहे। क्या बनेगा आंसर? बोलो भाई बोलो। एम्ब्रायोलॉजी कहते हैं। तो the right answer is embryology. निषेचन, विकास, विभाजन और विभिन्नता के आधार के भ्रूण विज्ञान को नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सात कह रहे हैं कि पौधों की बीमारियों का अध्ययन और वह तरीका जिसमें पौधे विरोध करते हैं या संक्रमण से सामना करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? पैथोलॉजी कहते हैं, फिजियोलॉजी कहते हैं, फाइटो पैथोलॉजी कहते हैं या फोटो या फिर फोटोमॉर्फोजेनेसिस कहते हैं। पौधों की बीमारियों का अध्ययन, तो हमें पौधा इंक्लूड करना है। फिजियोलॉजी क्या है कि मानव का जो शरीर है, जो क्रिया विज्ञान है उसका अध्ययन, तो डेफिनेटली ये नहीं होगा। पैथोलॉजी क्या होता है? पैथोलॉजी में सारे वायरस आ जाते हैं, वायरस आ जाते हैं, बैक्टीरिया आ जाते हैं, पैथोजेंस आ जाते हैं, उनके अध्ययन को हम पैथोलॉजी कहते हैं। अब या तो फाइटोपैथोलॉजी होगा या फिर फोटोमॉर्फोजेनेसिस होगा। क्या आंसर सही बनेगा बताइए? So the right answer will be पौधों के रोग और उनके बचाव और सुरक्षा संक्रमण के अध्ययन को हम फाइटोपैथोलॉजी कहते हैं। This is the right answer. तो सबसे पहले समझेंगे कि पैथोलॉजी क्या है। तो पैथोलॉजी में क्या है कि मेडिकल science की वो ब्रांच है जिसमें बीमारियों के नेचर, ओरिजिन और साथ साथ में कॉज से संबंधित चीजों का अध्ययन किया जाता है। कोई बीमारी हो गई, वायरस से है, बैक्टीरिया से है, प्रोटोजोआ से है, पैथोलॉजी में जाके पता चलेगा। उसके सिम्टम्स क्या हैं, पैथोलॉजी वाला चेक करेगा, है ना। उस, उसके, उससे होने वाले लक्षण क्या है, सिम्टम्स क्या है, वो भी यही से पता चलेगा। कॉज क्या है, सिम्टम्स क्या है। प्लांट पैथोलॉजी, प्लांट पैथोलॉजी उसके थोड़ा आगे चले गए कि जब वही चीजें प्लांट के अंदर हो गई है, कोई बीमारी हो गई, कोई समस्या हो गई है, तो आपने उसका अध्ययन किया तो प्लांट पैथोलॉजी आ गया। क्लियर है? और फोटोमॉर्फोजेनेसिस क्या होता है? Is a light mediated development where plant growth pattern respond to the light spectrum. प्रकाश में कौन से प्रकाश में पौधे ज्यादा वृद्धि कर रहे हैं, कौन से प्रकाश में पौधे कम वृद्धि कर रहे हैं, किस एंगल से प्रकाश रखा जाए कि उसकी तरफ पौधे रेस्पॉन्ड करते हैं, इन सभी चीजों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? फोटोमॉर्फोजेनेसिस कहते हैं। क्लियर है? आगे चलें क्वेश्चन नंबर आठ।
जीवित जी चीजों पर मृदा के प्रभाव का अध्ययन मृदा विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आता है? अलग-अलग पौधे अलग-अलग मिट्टी में उगाए जाते हैं। ऐसा नहीं है कि आप हिंदुस्तान के किसी भी कोने में केस-, केसर उगा लें या किसी भी कोने में चंदन उगा लें। एक स्पेसिफिक टाइप की जो प्लांट की स्पीसीज है वो एक स्पेसिफिक टाइप की सॉइल में ही उगती है, वो स्पेसिफिक टाइप की मिट्टी में ही उगती है। ऐसा नहीं हो सकता कि आज आप कहो कि चंदन अपने घर में उगाएंगे, घर में लगा लिया, वाह क्या बात है, ये पॉसिबल नहीं है। तो कहने का मतलब है कि जो मृदा के प्रभाव का अध्ययन है अलग-अलग मृदा विज्ञान की किस शाखा में आता है, इसे हम कहते हैं, सॉरी, इसे हम कहते हैं डेस्मोलॉजी। क्या कहते हैं? डेस्मोलॉजी। अब आप क्या कर सकते हैं, एलिमिनेट भी कर सकते थे। कैसे एलिमिनेट करते? एंड्रोलॉजी किसका अध्ययन है? मैन का अध्ययन है। मैन के अध्ययन को कहते हैं, मनुष्य के अध्ययन को कहते हैं। अब बचा है एडफोलॉजी और एग्रोबायोलॉजी। एग्रोबायोलॉजी किससे संबंधित है? एग्रीकल्चर से संबंधित है, एग्रीकल्चर से संबंधित है। ठीक है, समझ गए। अब बचा क्या? एडफोलॉजी। एडफोलॉजी क्या होता है? एडफोलॉजी का मतलब है कि ऐसा विज्ञान जो, सॉरी सॉरी मैंने क्या बताया था, उल्टा हो गया यार, ये एबीसीडी ऊपर नीचे हो गया। The right answer is edaphology, B वाला है ना, यही आंसर सही है। और जो डेस्मोलॉजी होता है वो होता है जिसमें स्नायु बंध का अध्ययन करते हैं, लिगामेंट का अध्ययन करते हैं। उल्टा बोल दिया मैंने, सॉरी, सही कर लेना इसको, लिगामेंट का अध्ययन करते हैं। ठीक है, तो ये वाला जो है ना, सही कर देते हैं यहाँ पे, ये वाला जो है वो ये लिगामेंट वाला है, ये लिगामेंट वाला है, और ये जो है वो सॉइल वाला है। सॉइल के अध्ययन को एक और भी शब्द कहा जाता है, इसे कहते हैं पेडोलॉजी भी कहा जाता है इसको शायद, है ना, पेडोलॉजी भी कहा जाता है, सही है, पेडोलॉजी भी कहा जाता है मृदा के अध्ययन को। बाकी सब ठीक है। निम्नलिखित में से शरीर विज्ञान चिकित्सा की कौन सी शाखा है जो पुरुषों के विशिष्ट रोगों और स्थितियों से संबंधित है? पुरुषों के विशेष रोगों और स्थितियों से संबंधित है। डेस्मोलॉजी क्या बताया मैंने आपको, लिगामेंट का होता है। तो हमारा एक तो एलिमिनेट हो गया। हाँ, टाइपिस्ट ऊपर नीचे कर देता है, कोई बात नहीं, वो हो जाता है।
लिगामेंट वाला हो गया। अब बायो, बायो इकोलॉजी, ये तो पशु से संबंधित नहीं है, biology संबंधित है, ये भी हटा दो। अब बचा क्या, एंड्रोलॉजी इज द राइट आंसर। अब एस्ट्रोलॉजी क्या होता है, एस्ट्रोलॉजी क्या होता है, तो एंड्रोलॉजी तो आंसर सही हो गया। एस्ट्रोलॉजी होता है, यहां पे देखो, is a part of theology concern with the final events of history और अल्टीमेट डेस्टिनी ऑफ ह्यूमैनिटी। मतलब क्या हुआ कि आपको इसमें इस चीज का अध्ययन कराया जाता है कि हिस्ट्री के फाइनल इवेंट्स क्या-क्या रहे, पृथ्वी का निर्माण हुआ, फिर ये हुआ, फिर वो हुआ, तो फाइनल इनके बारे में बताया जाता है। और एक एस्ट्रोलॉजी में क्रेफिश का अध्ययन भी किया जाता है। तो दो तरीके की एस्ट्रोलॉजी, एक में क्रेफिश का अध्ययन होता है, एक में स्पेस का अध्ययन होता है। आगे चलो, विच ऑफ द फॉलोइंग, निम्नलिखित में से चिकित्सा विज्ञान की कौन सी शाखा यकृत के उपचार और अध्ययन से संबंधित है? यकृत बोले तो लीवर, यकृत बोले तो लीवर ही है ना, यकृत, हाँ लीवर ही तो है। बताओ भाई। हेल्कोलॉजी, जेट्रिक्स, ये होता है बुढ़ापे का अध्ययन। लोगों को बुढ़ापे पे बड़ी समस्याएं होती हैं, तो इसीलिए हम इसका अध्ययन जो है वो जेट्रिक्स में करते हैं। इसे कहते हैं बुढ़ापे का अध्ययन। फिर आता है हेल्कोलॉजी और hepatology. Hepatology is the right answer, ठीक, याद रखना। ये खोपड़ी जो है हमारी, मैं एक एक करके आपको बताता हूं। हाँ, ये जो खोपड़ी है इसे कह, इसका जो अध्ययन होता है इसे कहते हैं स्कल, इसे कहते हैं क्रेनियोलॉजी। ये, ये पूरा जो पार्ट है ना इसे कहते हैं क्रेनियोलॉजी। इसी तरह आंखों के अध्ययन को कहते हैं ऑप्थेल्मोलॉजी, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ऑप्थेल्मोलॉजी। कान के अध्ययन को क्या कहते हैं? ईयर के अध्ययन को बताओ भाई, ईयर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कमेंट करो फटाफट, ईयर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? हार्ट के अध्ययन को कार्डियोलॉजी कहा जाता है। लंग्स के अध्ययन को पुल्मोलॉजी कहा जाता है, ठीक है ना, लंग्स के अध्ययन को पुल्मोलॉजी कहा जाता है। इसी तरीके से फिर आ जाते हैं हम, यकृत के अध्ययन को हेप्टोलॉजी कहा जाता है, है ना। ईयर के अध्ययन को यूरोलॉजी कहा जाता है। नहीं, अगर हम हेल्कोलॉजी की बात करें तो ये अल्सर के अध्ययन को कहते हैं, पेट में अल्सर हो जाता ना, उसको कहते हैं। जेरेटिक्स बुजुर्ग लोगों के अध्ययन को कहा जाता है। और हेट्रोलॉजी क्या होता है? टिश्यू में जो डिफरेंस है। कभी-कभी देखो बहुत सारे लोगों की जो, जो संरचना है वो अलग-अलग होती है, यहाँ की स्किन अलग है, यहाँ की स्किन अलग है, ये साइज अलग है, वो साइज अलग है, तो उसे कहते हैं हेट्रोलॉजी, ठीक है।
किडनी के अध्ययन को नेफ्रोलॉजी कहा जाता है, बिल्कुल सही है भाई, बहुत बढ़िया। राधे राधे दुर्गा। टेक्सोनॉमी, नोथोलॉजी, एनाटॉमी या फिर लिम्नोलॉजी। निम्नोलॉजी तो नदियां और तालाब के अध्ययन को कहा जाता है, नदियां, तालाब, छोटी छोटी जो वाटर बॉडीज उनके अध्ययन को कहा जाता है। एनाटॉमी शरीर के अध्ययन को कहा जाता है, बॉडी की संरचना के अध्ययन को कहा जाता है, शरीर की संरचना। टैक्सोनॉमी वर्गीकरण को कहा जाता है। और gnathology, the branch of biology related to the classification of organism is called, classification of organism is called taxonomy. Now what is gnathology? Gnathology होता है धार्मिक मानवीय प्रयास ईश्वर शक्ति का अध्ययन, मतलब ईश्वर की जो शक्ति है उसके अध्ययन को हम नोथोलॉजी कहते हैं। ठीक है, एनाटॉमी बता दिया, लिम्नोलॉजी बता दिया, नदियां, झील, तालाब, जलप्रपातों आदि के अध्ययन को यही कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, जंतु विज्ञान किसका अध्ययन में, में किसका अध्ययन किया जाता है? Zoology is the study of which of the following. Father is taxonomy is called the Carolus Linnaeus, बिल्कुल सही है भैया, बहुत बढ़िया। वायरस के अध्ययन को वायरोलॉजी कहते हैं, वायरोलॉजी कहा जाता है। फ्रूट के अध्ययन को क्या कहते हैं? पोमोलॉजी कहते हैं। फ्रूट के अध्ययन को पोमोलॉजी कहा जाता है। और जानवरों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? जूलॉजी कहते हैं। ना एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, who is considered as the father of zoology? किसको जूलॉजी का फादर माना जाता है, जूलॉजी का फा-, फादर कहा जाता है? कमेंट करो, क्या हो जाएगा? शुभ संध्या भाई, अरस्तु कहते हैं, बिल्कुल सही, एरिस्टोटल और अरस्तु। विज्ञान की एक शाखा जो जीवन या मृत पृथ्वी से परे मौजूद जीवन की संभावनाओं से संबंधित है उसे क्या कहा जाता है? हम लोग जीवन को तलाशते रहते हैं। कभी हम कहते हैं कि भाई मार्स पे जीवन है या नहीं है, चंद्रमा पे जीवन है या नहीं है, और ये तो कंफर्म है कि मार्स पे कभी ना कभी जीवन रहा हो। इंसान का जीवन एक चुटकी भर, चुटकी भर के इम्बैलेंस से पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी के ऊपर का जीवन समाप्त हो सकता है, और ऐसा पहले हुआ भी है।
एक एस्टेरॉइड गिर गया, जा रहा था जा रहा था, अचानक से रास्ता बदल गया, बदल गया, पृथ्वी की तरफ मुड़ गया, पृथ्वी के ऊपर गिर गया, पूरी सृष्टि खत्म, पूरा का पूरा जीवन भारत पृथ्वी पे खत्म। और एक बार ऐसा हो सकता है वहां पे भी हुआ हो, मार्स पे भी हुआ है। तो पृथ्वी के बाहर जीवन की संभावनाओं को तलाशना, इसे कहते हैं एक्सोबायोलॉजी। क्या कहते हैं? एक्सोबायोलॉजी। अगर हम एंटोमोलॉजी की बात करें तो ये तो हो गया कीड़ों का अध्ययन, जो इंसेक्ट होते हैं उनके अध्ययन को कहा जाता है। माइकोलॉजी <laughs> और प्लेंटोलॉजी, प्लेंटोलॉजी किसका अध्ययन होता है? जीवाश्म का अध्ययन होता है, ऑलरेडी लिखा भी हुआ है हिंदी में। तो माइकोलॉजी किसके अध्ययन को क्या कहते हैं? Mycology is a study of, comment करो फटाफट, क्या हो जाएगा? तो mycology is a study of fungus, बिल्कुल सही, mycology is a study of fungi. तो एक्सोबायोलॉजी बाकी सब मैंने बता दिया आपको। तत्वों और मानव जैसी प्रजातियों जैसे कि बंदर, बानर, बनमानुष आदि के व्यवहार के अध्ययन को क्या कहते हैं? एथनोबॉटनी, एंथ्रोपोलॉजी, प्रीमेटोलॉजी या एपोलॉजी? कमेंट करो फटाफट। ये अपोलॉजी लिख दिया उसने, इसका मतलब क्षमा याचना होता है, वही मैं कहूंगा यार ये तो मैंने सुना ही नहीं है। <laughs> प्रीमेटोलॉजी, एथनोबॉटनी या एंथ्रोपोलॉजी, क्या हो जाएगा? ये कुछ एपीओ ओपीओ करके लॉजी होगा, ये उसने प्रॉपरली लिखा नहीं है। The right answer is primatology. Primate का प्रिमिट, प्रिमिटिव, प्रिमिटिव का मतलब क्या होता है? इंग्लिश एक शब्द है प्रिमिटिव। प्रिमिटिव का मतलब होता है जो प्राचीन है या फिर जहां से किसी चीज की शुरुआत होती है। तो कहते हैं प्रिमिटिव स्पीसीज। इंसान की प्रिमिटिव स्पीसीज क्या थी? एप थे, है ना, एप की भी कुछ प्रिमिटिव स्पीसीज रही होगी। तो प्रिमिटिव का मतलब होता है बहुत प्राचीन, जहां से किसी चीज की शुरुआत हुई है, उसे कहते हैं प्रिमिटिव। तो प्रिमिटोलॉजी में मानव, मानव जैसी प्रजातियों के अध्ययन का व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। एथनोबॉटनी इसे कहते हैं, मानव की वह शाखा जिसमें वनस्पति और लोगों के पारस्परिक संबंधों का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। एंथ्रोपोलॉजी बता ही चुका हूं मैं ऑलरेडी। निम्नलिखित में से कौन सा मकड़ियों के अध्य-, कौन सा मकड़ियों का अध्ययन है? मतलब study of spider is known as, study of spider.
ये साइनोलॉजी है, काइनोलॉजी कहते हैं इसको, सी वाई एन ओ। एक तो ये भी होता है, एक तो ये पता नहीं कौन सा वाला लिखा है, इसका मतलब होता है कुत्ते का अध्ययन, कुत्तों का अध्ययन। और एक साइनोलॉजी भी होता है, ऐसा ही एनओ वाला भी है, वो भी सही है। अगर ये वाला लिखा हो ना, ये साइनोलॉजी, तो इसमें होता है चाइनीज लैंग्वेज का अध्ययन। चाइनीज जो लैंग्वेज है, संकेत हैं, उन सभी व्यवहार हैं, उन सभी का अध्ययन को कहते हैं, चाइनीज से संबंधित सिनोलॉजी होता है। एपिकोलॉजी ये मधुमक्खी वाला है, एंथ्रोपोलॉजी मानव विकास का है, और आर्केनोलॉजी जो है वो मकड़ियों के अध्ययन को कहते हैं। ठीक है भाई मेरे, तो ये सी वाई एन ओ है, साइनोलॉजी काइनोलॉजी कहेंगे उसको, और ये कुत्ते के अध्ययन को कहते हैं, एपिकोलॉजी मधुमक्खी के अध्ययन को कहते हैं, एंथ्रोपोलॉजी मानव की संस्कृति और सभ्यता के अध्ययन को कहते हैं, और एर्केनोलॉजी मकड़ी के अध्ययन को कहते हैं। सौरोलॉजी किसका अध्ययन है? Study of saurology is mosquito, lizard, cockroach या स्नेक। स्नेक के दो अध्ययन हैं, एक अध्ययन होता है ओफियोलॉजी, क्या कहते हैं इसे? ओफियोलॉजी, और एक अध्ययन होता है सरपेंटोलॉजी, सरपेंटोलॉजी। दो अध्ययन है, एक तो है ओफियोलॉजी और दूसरा है सरपेंटोलॉजी। और सौरोलॉजी होता है छिपकली के अध्ययन को। तिलचट्टा और मॉस्किटो दोनों ही आ जाते हैं एंटोमोलॉजी में, ठीक है। तिलचट्टा और मॉस्किटो किसमें आ जाते हैं? एंटोमोलॉजी में आ जाते हैं। लिखित दस्तावेज हैं जो मानव विज्ञानी संस्कृति का चित्रण दर्शाते हैं और अनुसंधान से तैयार करता है। आपको बताना है कि इनमें से कौन से रिटर्न डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि मानव, एक मानव विज्ञानी संस्कृति का चित्रण अनुसंधान से दर्शाते हैं। एथनोग्राफी, कल्चरल रिलेटिविज्म, एथनोसेंट्रिज्म या फिर एथनोबॉटनी। बताइए, फटाफट कमेंट करिए, क्या हो जाएगा?
इसे कहते हैं कल्चरल एथनोग्राफी। एथनोग्राफी देखो पहले से कैसे मैं पता करना था, इसमें क्या कहता है, डॉक्यूमेंट है, ठीक है। डॉक्यूमेंट में अगर हम जाएंगे तो ग्राफी बनेगा, सिंपल सा है, ग्राफी बनेगा जिसमें कोई भी चीज लिखी होती है, चित्रण होता है, उसे हम ग्राफी कहते हैं। तो ethnography is the right answer. Ethnography में क्या होता है, लोगों और संस्कृतियों का व्यवस्थित अध्ययन है या सांस्कृतिक घटनाओं का पता लगाने के लिए डिजाइन किया गया है, जहां शोधकर्ता अध्ययन के विषय को देखने के लिए समाज को देखता है। कल्चरल रिलेटिविज्म यह विचार है कि किसी व्यक्ति की मूल्यता, मूल्यों और प्रथाओं को उस व्यक्ति की अपनी संस्कृति के आधार पर समझा जाना चाहिए। एथनोबॉटनी वनस्पति विज्ञान की एक शाखा है जिसमें वनस्पति और लोगों के पारस्परिक संबंधों का वैज्ञानिक अध्ययन किया जाता है। पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? What is the study of bird is called? Study of bird is called, comment करो फटाफट, क्या हो जाएगा भाई? Ornithology is the right answer. Entomology क्या हो गया? कीड़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं, ठीक है। biology बताइए किसके अध्ययन को कहा जाता है? हर्पेटोलॉजी, ये बताओ हर्पेटोलॉजी किसके अध्ययन को कहते हैं? तो हर्पेटोलॉजी जो है वो उभयचर एम्फीबिया के अध्ययन को कहा जाता है। तो जितने भी उभयचर जीव हैं उनके अध्ययन को हम क्या कहते हैं? हर्पेटोलॉजी कहते हैं। और रेप्टाइल के अध्ययन को हम सर्पेंटोलॉजी कहते हैं। प्राचीन काल के जानवरों, पौधों और अन्य जीवों को संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन का विज्ञान क्या कहलाता है? क्या हो जाएगा भाई? एंथ्रोपोलॉजी, आर्कियोलॉजी, पैलेंटोलॉजी या pharmacology. The science of studying the preserved remains or symbol of ancient animal, plant and other organism is called. Preserve remain, प्राचीन काल के जानवरों को। So the right answer will be यहां पे सी वाला होगा, एंथ्रोपोलॉजी ही कहते हैं इसको, पैलेंटोलॉजी कहते हैं जीवाश्म विज्ञान, ठीक है। आर्कियोलॉजी में किसी भी चीज का अध्ययन करते हैं, ठीक है, लेकिन जब हम जीव के अंश का अध्ययन करेंगे, जीवाश्म में क्या है? जीव प्लस अंश, तो उसे कहते हैं जीवाश्म। तो जीवाश्म के अध्ययन को पैलेंटोलॉजी कहते हैं। औषध विज्ञान लिखा है, पता ही है आपको। एंथ्रोपोलॉजी ऑलरेडी बता चुके हैं, मनुष्य के अध्ययन को कहते हैं।
पैलेंटोलॉजी के अध्ययन से संबंधित, किससे संबंधित है बता चुका हूं मैं, जीवाश्म के अध्ययन से संबंधित है। बोन्स क्या हो जाएगा? ओस्टियोलॉजी कहेंगे इसको, ऑस्टियोलॉजी कहेंगे इसको, ठीक है। पादप विज्ञान जिसे हम फाइटोलॉजी कहते हैं, में किसका अध्ययन किया जाता है? आसान क्वेश्चन है, ह्यूमन एनाटॉमी में एनाटोमोलॉजी कहते हैं, ठीक है। मानव साइकोलॉजी हो जाएगा ये, plant is the right answer. Oncology, तो ऑन्कोलॉजी क्या हो जाएगा? कैंसर के अध्ययन को कहते हैं, ठीक है। बोन में बता चुका हूं, बोन के अध्ययन को क्या कहेंगे? बोन हाइजीन, अस्थि स्वच्छता, इसे हम क्या कहते हैं? ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। वृक्क के अध्ययन को, ठीक है। कवक विज्ञान क्या है? बैक्टीरिया का अध्ययन बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं इसे, बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं इसको, बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं इसको। वायरस के अध्ययन को वायरोलॉजी कहते हैं, वायरोलॉजी कहते हैं। पैरासाइट के अध्ययन को, हाँ, किडनी के अध्ययन को नेफ्रोलॉजी कहते हैं। और कुकुरमुत्ती के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? फंगल science, माइकोलॉजी कहते हैं, सॉरी। ये हो चुका है माइकोलॉजी, बता चुका हूं मैं। ऑरियोलॉजी किसका अध्ययन है? Oneirology is a study of God, dream, sleep या फिर कलर। कलर के अध्ययन को कहते हैं क्रोम, क्रोमेटोग्राफी, स्लीप, ड्रीम या फिर गॉड। फटाफट कमेंट करिए। स्टडी ऑफ गॉड, भगवान के अध्ययन को क्या कहा जाता है? भगवान के अध्ययन को कहा जाता है थियोलॉजी। क्या कहा जाता है? थियोलॉजी। और सपनों के अध्ययन को या ड्रीम के अध्ययन को कहा जाता है ओनियो, ऑर्नियोलॉजी, ठीक है। इसे क्या कहते हैं? क्रोमेटोग्राफी कहते हैं। So the right answer is B, ornithology कहा जाता है। सेरीकल्चर, देखो एक तो होते हैं कल्चर, एक होते हैं लॉजी, दोनों अलग अलग चीजें। जब हम सेरीकल्चर की बात करते हैं तो इसका मतलब है किसी चीज का पालन हो रहा है, जैसे कि पिसीकल्चर, पिसीकल्चर, किसका अध्ययन है? फिश के अध्ययन को क्या कहते हैं? फिश के अध्ययन को कहते हैं। जैसे कि पिसीकल्चर के अलावा सेरिकल्चर, एक दो और भी हैं, बता दूंगा अभी। तो सेरिकल्चर क्या होता है? मधुमक्खी के पालन को कहते हैं, सॉरी रेशम के कीड़ों के पालन को कहते हैं। मधुमक्खी पालन को कहते हैं एपीकल्चर, इसे कहते हैं एपीकल्चर। ठीक है, फिशिंग बता चुका हूं मैं आपको। कह रहे हैं कि टॉक्सिकोलॉजी किसका अध्ययन है? Toxicology is a study of whom? इंसानी व्यवहार एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, चट्टान पेट्रोलॉजी, पेट्रोलॉजी, पॉइजन टॉक्सिकोलॉजी। पॉइजन क्या हो जाएगा? टॉक्सिकोलॉजी हो जाएगा। टैक्सोनॉमी मूल रूप से किससे संबंधित है? टैक्स स्ट्रक्चर से संबंधित है। खगोल विज्ञान की शाखा इसे एस्ट्रोनॉमी कहते हैं। मानव विज्ञान का अध्ययन है जिसे एंथ्रोपोलॉजी कहते हैं। ठीक है, तो टैक्सोनॉमी क्या है? जैव विविधता, मतलब क्लासिफिकेशन से संबंधित है। और इसके जो फादर है उनका नाम क्या है? कार्ल लीनियस। जीवाश्मों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? Study of classification is not taxonomy. Taxonomy. Palaeobotany पुरा वनस्पति शास्त्र। पैलेंटोलॉजी जीवाश्म का अध्ययन। ठीक है, तो जीवाश्मों के अध्ययन को जीवाश्म विज्ञान या पैलेंटोलॉजी कहा जाता है। जीवाश्म के कार्बनिक विकास का प्रत्यक्ष प्रमाण मिलता है। विभिन्न प्रकार के ऊतकों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? Study of tissue, study of tissue इसे कहते हैं। एक तो होता है स्टडी ऑफ सेल, तो ये तो है साइटोलॉजी, सेल के अध्ययन को, और ऊतकों के अध्ययन को कहते हैं हिस्टोलॉजी। क्या कहते हैं? Histology. D is the right answer. Cell की खोज किसने की थी? रॉबर्ट, रॉबर्ट हुक ने की थी। और न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने की थी।
ठीक है, आगे चलें। ओके, क्वेश्चन नंबर, इतनी जल्दी सैंतीस आ गया ये तो, छत्तीस सैंतीस। जानवरों को उनके पर्यावरण के साथ संबंधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? What is the study of relationship animal to their environment is called? Climatology, ecology, ethology या एंटोमोलॉजी? क्या हो जाएगा भाई? बी डी बी क्या बता रहे हो? Ecology is the right answer, D is the right answer. तो जानवरों के अध्ययन को किसके पर्यावरण के साथ में क्या कहते हैं? हम इकोलॉजी कहते हैं। अब, अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको बताऊंगा जो इसमें नहीं है, मैं सीधे लिख दूंगा, आपको कमेंट बॉक्स करके बताना है कि वो किसके अध्ययन को कहा जाता है। ठीक है भाई, एक मिनट रुकना बस। तो ये आपका एक तरीके से हो गया कि आपको अपने दिमाग पे जोर डालना पड़े-, पड़ेगा, समझ गए? ट्रिकोलॉजी, लगाओ दिमाग, जो जो इंपॉर्टेंट है वो वो मैं लिखता जाऊंगा, आपको बताना है कि किसके अध्ययन को कहते हैं। T R I C H O, trichology. Lakshmi Narayan, तो सबसे पहला सही जवाब दिया है लक्ष्मी नारायण ने। हेयर के अध्ययन को ट्रिकोलॉजी कहा जाता है, बालों के अध्ययन को ट्रिकोलॉजी कहा जाता है, और जो बालों का डॉक्टर होता है उसे ट्रिकोलॉजिस्ट कहा जाता है। सार्कोलॉजी, सार्कोलॉजी, कमेंट करो फटाफट।
फिर आता है सेरोलॉजी, सेरोलॉजी। सार्कोलॉजी नहीं बताया, what is sarcology? Study of muscle, ये होता है स्टडी ऑफ मसल्स। और सेरोलॉजी होता है study of antibodies and serum, इसको कहते हैं। कुछ जो बढ़िया बढ़िया है केवल उतने ही उतने दे रहा हूं मैं, है तो डेढ़ सौ। नीडोलॉजी, ये भी नया है, नीडोलॉजी बताओ जरा, लगाओ दिमाग। ओडोंटोलॉजी, ओडोंटोलॉजी बताओ भाई, नीडोलॉजी क्या होता है? ये होता, ये तो होता है नेस्ट ऑफ द बर्ड, जो चिड़िया के घोंसले होते हैं उनका अध्ययन जो है नीडोलॉजी में आता है। और ओडोंटोलॉजी होता है study of teeth and मस, टीथ एंड मसूड़ों का अध्ययन, स्टडी ऑफ टीथ ही कर लो, इसे हम कहते हैं ओडोंटोलॉजी।
मायरोमैकोलॉजी, ये इंपॉर्टेंट है, मायरमैकोलॉजी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये पूछा गया है, सीजीएल में पूछा गया। Myrmecology, M Y R M E C O, myrmecology क्या कहते हैं? ये होता है स्टडी ऑफ आंट, चींटी के अध्ययन को क्या कहते हैं? चींटी के अध्ययन को कहते हैं स्टडी ऑफ आंट, चींटी के अध्ययन को कहते हैं। फिर आता है ईयूजेनिक्स, ईयूजेनिक्स ये भी पूछा गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्या होता है यूजेनिक्स? तो ये होता है study of, study of human gene and race, that is eugenics. आठवां डर्मेटोलॉजी, ये तो आसान है। डर्मेटोलॉजी क्या कहते हैं? ऑप्शन चाहिए, बिना ऑप्शन के काम नहीं बन रहा है तुम्हारा। ऑप्शन तो तुम कर ही ले रहे हो, तभी तो इतने सारे क्वेश्चन फटाक से खत्म हो गए, क्योंकि तुमको बस ऑप्शन दे दो फटाफट करते चले जाते हो। तो डर्मेटोलॉजी किसके अध्ययन को कहते हैं? स्किन के अध्ययन को कहते हैं, त्वचा के अध्ययन को कहते हैं, स्किन। ठीक है।
बैट्राकोलॉजी, ये अच्छा है, batrachology, B A T R A, B A, हाँ, B A T R A C H O, C H O L O G Y, batrachology क्या होता है भाई? नौमा। आज तो एकदम से धुआं धुआं उड़ रहा है भाई, हैं? अभी तो तुम कह रहे थे सब आता है इसमें, ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं, मैं जो जो बता रहा हूं वो सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये होता है फ्रॉग के अध्ययन को, मेढक के अध्ययन को कहते हैं, ठीक है, स्टडी ऑफ फ्रॉग। दसवां, एग्रोस्टोलॉजी, एग्रोस्टोलॉजी क्या होता है भाई बताओ? एग्रोस्टोलॉजी किसके अध्ययन को कहते हैं? और एथोलॉजी, एंथोलॉजी, एंथोलॉजी, एग्रोस्टोलॉजी होता है स्टडी ऑफ ग्रास, ये होता है स्टडी ऑफ ग्रास। और एंथोलॉजी क्या होता है? ये होता है स्टडी ऑफ फ्लावर, ठीक है।
चलो, तो ये इतने और थे जो 11 और हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। वैसे तो मैंने पूरे 150 की लिस्ट बना रखी है, आप इन्हें पढ़ सकते हैं, लेकिन इन 150 में ये 11 सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हैं जो मैंने पढ़ाए हैं। उसके अलावा ये देखिए पूरा 150 का लिस्ट है। science है, biology है, जूलॉजी है, मॉर्फोलॉजी है, मॉर्फोलॉजी में बता चुका हूं, एनाटॉमी बता चुका हूं, हिस्टोलॉजी बता चुका हूं, साइटोलॉजी बता चुका हूं, एक्रियोलॉजी, टिक्स एंड माइट्स को कहते हैं acarology, and actinobiology study with the radiation effect of organism, ये पूछा नहीं जाएगा। एरोबायोलॉजी है, एग्रोफॉरेस्ट्री, एग्रोनॉमी है, एग्रोस्ट्रोलॉजी है, एग्रो, ये सारे के सारे आप देखोगे तो पूरे 150 के मैंने लिख रखे हैं, आप इन्हें पढ़ सकते हैं। ठीक है भाई मेरे, याद रखना। ठीक, टिश्यू का बता तो दिया, हिस्टोलॉजी कहते हैं, टिश्यू के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहते हैं। बताओ study of beauty, study of beauty, सुंदरता के अध्ययन को क्या कहते हैं बताओ भाई? स्टडी ऑफ ब्यूटी, फेरोलॉजी, <laughs> वैसे तो इसे कैलोलॉजी कहते हैं, लेकिन एस्थेटिक्स भी कहते हैं। कैलोलॉजी है, एस्थेटिक्स है, ये सभी चीजें कहते हैं। सो, ये मैं बता चुका हूं आपको। इसके अलावा 26 जनवरी को नया बैच स्टार्ट हुआ है जिसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। आइकॉनिक की क्या फीचर है, प्रायोरिटी मिलती है आपको डाउट सॉल्विंग में और प्रायोरिटी मिलती है आपको लाइव क्लासेस में। ठीक है, Ask a Doubt फीचर के तहत आप किसी भी क्वेश्चन का जवाब जान सकते हैं, अपने क्वेश्चन की फोटो खींचें और उसे अपलोड करते हैं, तो ये Ask a Doubt फीचर के तहत आपसे जान सकते हैं। टेस्ट सीरीज जो है आपके समय समय पर होती रहती है, क्योंकि जो टॉप टॉप एजुकेटर वो क्रिएट करते हैं। इसके अलावा रेज हैंड फीचर के तहत आप क्या कर सकते हैं, एजुकेटर से बात कर सकते हैं, अपनी क्वेरी जान सकते हैं रेज हैंड फीचर के तहत। ठीक है भाई, जो आज ये कॉम्बैक्ट हो चुका है, अब नेक्स्ट कॉम्बैक्ट जो है वो नेक्स्ट संडे को आएगा, उसकी मैं पीपीटी लगा दूंगा आपको। वर्तमान में जो फीस है सात हज़ार आठ सौ रुपए, इसमें टेन परसेंट का डिस्काउंट के बाद में सेवन जीरो टू जीरो हो जाएगी। और कोड अप्लाई करना है Yogendra, Y O G E N D R A, इस कोड से आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, अगर आपको लगता है कि कोई भी कंटेंट इनअप्रोप्रिएट है तो आप उसे रिपोर्ट भी कर सकते हैं और कैश प्राइज भी जीत सकते हैं। मेरी अभी स्पेशल क्लास नहीं चलेगी, एक दो दिन मेरी स्पेशल क्लास नहीं होगी, अब केवल यूट्यूब पे ही क्लास रहेगी। और मैं सोच रहा हूं कि आपको एक कंप्लीट एक वीडियो science की रिकॉर्ड करके डाल दूं जल्दी, कल आजकल मैं एक वीडियो में रिकॉर्ड कर दूंगा, लंबी वीडियो एक डेढ़ घंटे की, हर महीने में डालता भी हूँ थ्योरी वाली वीडियो, तो इस बार भी एक थ्योरी वाली वीडियो रिकॉर्ड करके डाल दूंगा जिसे आप देख लेना। बहुत सारी चीज़ें उसमें मिल जाएंगी आपको, हर एक चीज़ को मैंने बहुत डिटेल से समझाया है, बताया है, ठीक है भाई। तो जो क्लास होती है मेरी अनअकैडमी के ऐप पर वो सुबह ग्यारह बजे होती है, लेकिन अभी कुछ दिन ये क्लास नहीं चलेगी, ठीक है। अभी जो क्लास चलेगी वो, वो केवल यूट्यूब के चैनल पे ही चलेगी, अनअकैडमी के ऐप पर नहीं चलेगी। बाकी अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आशीष एसपीआर, कोई समस्या, कोई समाधान, कोई प्रॉब्लम तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, आप मुझसे जान सकते हैं, ठीक है भाई। चलो तो क्लास की समाप्ति करते हैं आज के यहीं पे, कोई क्वेश्चन है नहीं। गुड नाइट सभी को, बाय बाय सभी को। आशीष का जी मचल रहा है। <laughs> गुड नाइट, बाय बाय।